भारत की महान पौरानिक कथाओं का संगर सब्स्क्राइब करें भक्ती कथा करेंग मौरानिक कहा हादशा है वरत करेंग भक्ता रॉठीर कोरें भक्ताइब करेंग एक्ता रॉठीर के अबड़न एक्ता रही विद्वारक सब्सक्ता में अबिए झाल झाल कर देवी नारायनी नमोस्तते कात्यायनाय विद्मेह कन्यकमारधी में बेती तुम ये क्या है बेती तुम लोगों के साथ माता के दर्शन के लिए खड़ी हो तो क्या हुआ पुजारी जी तो क्या हुआ इस मंदिर को बनवाया तुम्हारे पुर्खों ने देवी मा के लिए पंचलोज से बनी आँखों की पंखड़ी भी उन्होंने ही बनवाई इस तरह लैन में क्यों खड़ी हो देवी मा को निकट से दर्शन करो आओ बेती आओ कोई बात नहीं देवी मा की दर्शन ही काफी है अभी तो पास वाले गाउं से मैं हर रोजा कर दर्शन करती हूँ माता तुम्हारी ही नहीं तुम्हारे पुरे परिवार की भी रक्षा करेगी तुम्हारे चलती हो पुजारी जी दुर्गा मा को कुल देवी मान की रोज पूजा करती हो सब शुब शुब होगा ठीक है अज़े अज़े आप शेगुल है करें माता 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 पूरे गाउं की रक्षा करने वाली है तुथ इसलिए तेरे घर का द्वारसदे अख़ुला रहता है मा लेकिन आज तुने ही तेरा द्वार बंद कर दिया है पता नहीं कौन सा नद ठोने वाला है मा रक्षा करो मा भैराओ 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 इस तरह क्या देख रहे हैं इस अपने आपको प्रत्यक्ष में लाना केवल तुम ही कर सकते हो भैराओ तुम दूसरों की तरह मनिश्य हो मनिश्य रूप में पकट हो सकते हो ना कहते हैं ना कन-कन में भगवान है सिर्फ भगवानी नहीं मैं भी रहता हूं मेरे मंत्र शक्ति उस दिवे शक्ति से भी महान है भैराओ हम दोनों ने एक ही गुरू से मंत्र सीखा है मैं सन्यासी बन गया लेकिन तुम इश्वर बनना चाहते हो छोड़ो सोमी तुम मेरे यहां आए हो तुम्हारे लिए खास सौगत है उदर देखो करना कैसा लगा अद्भुत है मंत्र शक्ति में तुम्हारा कोई जवाब नहीं तुमने अपना काम तो सौगत के रूप में दिखा दिया बदले में मेरा करतव यह है कि मैं तुम्हें कुछ दू यह क्या है दुर्गा मा का प्रसाद है यह निम्बू प्रसाद है हां इससे निचोड़के तुम इसका रस निकल सकते हो क्या पहारों को तोड़ने वाले से निम्बू तोड़ने को कहते हो अब देखो हार गे तुम तो इशुर हो ना बहराओ दुर्गा माता के चर्णों में पड़े एक मामुली नीवू में इतनी शक्ती है तो मा की कितनी शक्ती होगी उसकी पंखुरी में कितनी शक्ती होगी यह सब जान लो मैं चलता हूं कि दुर्गा मा की आँखों के पंखुरी में इतनी शक्ती है मुझे उसके आँखों के पंखुरी चाहिए मैं अभी जाता हूं जुर्गा माता तो वाकी शक्ति शाली है और सुना है के तेरी शक्ति तेरी इनांकों के पंकडियों में है ये पंकडिया मुझे चाहिए ये पंकडिया अगर मेरे पास आ जाए तो मैं इश्वर बन जाओंगा और तू सिर्फ पत्थर सुनिए ये आपको क्या हो गया मीना दफ्तर जाते वक्त एक्सिडेंट हो गया मिस्टर सिर्वास्तो अब आपका दर्थ कैसा है अब थोड़ा ठेक हो डॉक्टर बहन जी आप इनकी धर्म पत्नी है ना आपसे कुछ बात करनी है आईए एक्सिडेंट में आपके पती को काफी गैरी चोट लगी है उस वज़ा से वो दो अपनी दोनों आखे खो बैठे है जॉक्टर जहें जितना भी खर्चे हो कोई बात नहीं बस उनकी आखों को ठीक कर दीजे आम सॉरी मैं डॉक्टर हूँ भगवान नहीं आपकी पती को दवादारों से ठीक नहीं कर सकता और माया मंधर में जानता नहीं हर हर शंकर जय जय शंकर जय जय शंकर हर हर शंकर, जय जय शंकर जय जय शंकर, हर हर शंकर हर हर शंकर तुम सब यही रहो स्वामी जी मैं अपने शिशेगणों के साथ जा रहा है था इस इस घर से आपके रोने की आवाज मुझे यहाँ आपके पास खेंच लाई इसलिए आ गया जिस दुर्गा मैया की मैं पूझा करती हूँ, उसी ने आपको भेजा है स्वामी जी मेरे पती ने अपने आखें खो दी है, डॉक्टर कह रहे हैं कि वो अब देख नहीं पाएंगे सत्यकावी जी तुम्हारे पती को कोई भी डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता स्वामी जी आप भी ऐसा ही कह रहे हैं मैंने कहा डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता पर ये नहीं कहा कि इश्वर ठीक नहीं कर सकता मतलब मतलब मेरे पती फिर से देख पाएंगे हवश्य देख पाएंगे यदि अपने कुल दीवी दुर्गा मय्या की आखों की पंखोणिया ले आओ तो उन से उनकी आखों की रोष्णी लोट आएगी अगर ऐसा है तो मैं किसी भी तरह मंदिर जाकर देवी मा की पंखोणिया लेकर आऊंगी लेकिन ये तो पाप है बेटी और कोई रास्ता भी तो नहीं है एक स्त्री के लिए उसका पती है परमेश्वर है उस परमेश्वर के लिए ये पाप तो मुझे करना ही होगा स्वामी जी आप यहीं रुकिये मैं इसी वक्त दुर्गा मय्या की मंदिर जाकर मा की आखों की पंखोडिया किसी भी तरह लेकर आते हूँ माँ मैं तेरे सामने खड़ी होने के लाइक भी नहीं हूँ मुझे एक शमा करना जो उधार दिया जाता है इसे वसूल करने के लिए लोग आते हैं लेकिन ये भागन दे हुए बेट वापस देने के लिए आई है माता मेरा दुख तो जानती है मैं तेरे आखों की पंखोड़ी चुराने आई हूँ माता आज तक तुने मुझे किसे भी बात की कम ही नहीं रखी और राज उसके बदले में मैं तेरी कसुरवार बनकर खड़ी हूँ बेवी मा मैं जानती हूँ कि ऐसा करना पाप है उसके लिए तू मुझे कोई भी दन देना चाहें दे दे लेकिन मेरे पती की आँखें लोटा दे माता माता बागी ने मुझे चोर बना दिया और मेरे कारण तू अंधे बनने जा रही है कि अगला झामा कि वार पता देना और मेरे पता है कि अगला पता है झाल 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 पार्टन स्वामी जी मैंने अंधे की भूमी का निभाई और मेरे बीवी आंखों के पकड़ी लेने चली गई है वो मिलते ही पूरे 25 लाक रुपे देने का वादा किया है आपने नोटों को गिंकर तैयार रखिये आखों के पकड़ी अन्द वे स्वामी जी मैं कल ही जेल से चूट कर आया हूँ आते ही आपने डॉक्टर का भेज दे दिया मैंने एक्टिंग बहुत बढ़ियां की आप माल भी बढ़ियां दे दीजिए तुम दोनों ने केवल भेश बदला मैंने तो अपना रूप ही बदल दिया वो कैसे स्वामी हमें भेश बदलने के लिए हाफ ना और लग जाते हैं आप हाफे सकिन अपने पूरे रूप को कैसे बदलते हैं बताईए हाँ वही तो बताओं कैसे देखो ऐसे महापापियों तुम लोगों ने मुझे धोका दिया मीना मीना तुम आ गई मीना आंकों के पकड़ी समाल के लाई हो ना बस कीजिए अंधिय का लाटक बं कीजिए जोट पोलकर मुझे देवी माक्वी पंखोड़े निकालने पर मतबूर कर दिया ओ एक्टिंग के पता चल गया बाजसन ये पंगणी मुझे देदो पाकिंग माल के साथ वेटेंग इव इटो में नहीं मैं इन्हें आपको छोने भी नहीं दूंगी मैंने जो गुनाह किया उसते प्राइस चित के लिए मैं इन्हें देवी मा को लोटाने जा रहे हो एई क् जो प्तमования झाने धेन का एई वेड़ी मा जाख में वेड़ी मी यूओी एजिए में वेड़ी मा झाख लेड़ी एणलिय इव नहीं मा जाख लेड़ी को घग़ी कैस प्ताब येड़ी प्सके साथ टेचरो चुनाहन ब्सके सिरेग तक के सामि साथ उसी को और घबू़ी को लुटे लगाव, भुटे लोगाव, लोगाव, लोगाव! देवी मा, तु नीम का पेड़ नहीं, स्वहिम देवी मा हो, मैं इस नीम के पेड़ को ही दुर्गा मा मान कर, तेरी ये आग के पंखुड़िया तुझे को लोटा रही हूँ, उन पापियों के हाथ लगे बिना इनकी दुर रक्षा करना पाता, सिर्फ इन पंखुड़ियों को ही नहीं, मैं अपने पेड़े में तेरे हवाले कर रही हूँ, आज से तो ही इसकी मा है पाता, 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 ये नीम के पेड़ क्या कोई सिस बंक है, जिसमें डिपॉजल करने से को चुरा नहीं सकता भी देखो पाता, पाता? कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जो जो दो प्र१ाँ तेखने एना बाटर्मगी झाल झाल ह। एए तुर्गा मा की आखों की पंखडिया मुझे चाहिए उसे बाने का रास्ता बता उसके लिए तुम्हें 16 बरस नेत्र सिधी तब करना होगा एए चाहे जितने भी वर्स लगे मुझे वो आखों की पंखडिया चाहिए मैं अब इसे नेत्र सिधी यक चुरू करता हूँ करना है उसे दुम्हे जिए बत्र सिधी नेत्र सिधी लुद करते हाद roadmap करना हास्ता हम आenne करना है मॅझे अज़ करना है पिंदाणार बिंदाह उस्त एप atualne मैं ओसे कि शेसे बाना है इसे रदाख़ आख़ पू Christmas करना है आख़ के इसा दोर्स अर्यteil goofy मैंस सुने दीधी क्या है दुर्गा मैं जा के माखाना खिला के आती हूँ जरा घर देख लेना तुने खाना खाया माखो खिला बगर मैंने कभी खाना खाया है अरे ये तो नीम की पेर की नीचे पड़ी अनात ररकी थी, तो फिर किस मा के लिए खाना ले जा रही है? अरे इसकी कहानी क्या बताओं, छोटी उम्र से खेतों में काम करके पैसा कमाती है, उसी पैसे से अलग-अलग खाना बना कर देवी मा के पास ले जाती है कहती है, दीव मां इसके हाथ से खाना खाते कौन मानेगा? ओ मिया, आजा, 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 दही चावल, नीम, बुचावल, मीठा चावल, सब बना के लाई हूं मैं, आके दबा के खाले जनम देने वाले अपनी मा को कभी देखाई ने, जब से होश समाला तब से, नीम के पैड में रहने वाले देवी मा को ही मा समझती हो, लेकिन इसमें भी एक खूबी है कैसी खूबी? हम दोने शकल सुरच से एक जैसी है ना, तो तू मेरी मा और मैं तरी बेटी मुझे लगता है नीमबू चावल में नमक नहीं है दुरका, ये बात है, मैं टेस्ट करके देखती हूँ मैया, इसमें नमक भी है और ये खुश्बुदार भी है, मज़ाख मत करो, चलो शुरू हो जाओ मेरी मानो, अब इसमें मिठास आ गई, इसमें मिठास है, वो केसे, तुम्हारा जूटा है न, इसलिए समझ गई, तुझे मेरा जूटन खाना है इसलिए, इसमें ये नहीं वो नहीं कहके मुझे खिलाया, तु बड़ी चालाख है मता, तु तो पूरे दुनिया को खिलाती है, तुझे खिलाने का सौभागया, तुने मुझे दिया, मेरे लिए ये ही बहुत है माँ ή। तु थाओचा कि दुझे उछाँ, तु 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 सेता साविर्थी की तू सखी है माँ, हाँ तू सखी है माँ, कहीं पार्वती है तो कहीं तू लगती है माँ, कांची का माक्षी है माँ सेता साविर्थी की तू सखी है मा, हाँ तू सखी है माँ, कहीं पार्वती है तो कहीं तू लगती है माँ, कांची का माक्षी है माँ ये सच है, ये सच है, फोटे कले, मोटे जडे, असदे जो माँ अरे अनपूर्णी, ये मिने हात से तु खाँ, जूला आज बाहुका, आजू तू तुछ को मैं जुदा सेता साविर्थी की तू सखी है मा, हाँ तू सखी है मा, कहीं पार्वती है तो कहीं तू लगती है मा, कांची का माक्षी है मा कि कर दो कि अड़ते ओंगा रादे जू जो सखी है मा, कि मुदू खाँए जाहिए तू सखी है ये मान ठाजड़ते जो आजड़ते जाहिए ये मुदू जो नहाँए शज़ते जाहिए शड़ते जो बादे जापिनग मैं दो जिलों शक्ती के शंख से पीते और तो पिलाते थी मां कहनियों में चून करके जूला भी तू बनाते मुझको जुलाते थे मां ले गए शिबन मेरे अंधुम मुझको दिलवाने सरस्वती से मेरे बालों में घज्रा सज्वाने काली के हाथों से हार बिया तुम हुआ दे मां आचिपूर से सारी मुझको तू दिला दागा आद्मामसे चूले मुझको तू दिला राचादी राचायं प्रसष्यत सामिने नहों बयां वैश्वना यकू पहे तूमेका मांगा मतामा यवख्यं आमेश्वरो वैश्वना नहों पहे अधिन मंगाए थे पून मेरे बाजेब आद्रों के उसबार से हाट के ये खंगन भी फंग भाई मेरे लिए इंद्र महा बाजार से काशी से काणों के जुंगे मेरे ले आई मेरे लिए इंचनख पूरी नौंग ये नाख के ले आई बिंदी चाम उंडे मंदर तरके मुझे तू दिलवादे माबाल संदरी सुन्दर रूप है तिरा ये रूप प्रेम के लिए खिलते गुप से भरा तेका सावड थी की तू सकी है मा तू सकी है मा कहीं पाबती है तो कहीं तू लखी है मा कांची का माशी है मा ये सच है पूते कले मुटे जहरते हसते दू मुझा अरयन पूर्णी ये मेरे हाथ से तुखा जूदा आज बाहुका आज तुझको मैं जुदा अरयन पूर्णी ये मेरे हाथ से तुखा जूदा आज बाहुका आज बाहुका आज तुझको मैं जुदा अरयन क्योओं पूर्णी न या आज बीटेश्ट लूर्णिकष्ट तक यू मिष्टर राश्कुमार, तो कि मैल कि व्यूस्ट रजर्णी मै एव यह बचाई व्यूस्त कैश पूरे गाउं को ही टपका दिया इनके बदम से निकालेगे हार्ट किट्नी सब समाल के कोल्ड स्टोरज में पैक करके रखे हैं अगर आप लोग रेट फिक्स करें तो सबका सब आप लोगों इन कंट्री में भेज दिया जाएगा वहीं डिलिवरी ले सकते हैं अज यूशर येस मम्मी क्या मम्मी मुझे माफ कर दो बेटी बेटी बुलाना चाहा गडबड़ी में अंग्रेजी में बेटी मा बन गई क्यों बेटी हर रोज हाथ में एक एपल ये उसकी खुबशूरती चाक्टी रहती हो ऐसा क्या है तुम्हारे एपल में पता है रोज एक एपल खाने से डॉक्टर से मिलने की नौबत नहीं आएगी दो चार रोज कुछ भी मत खाईए किसी से भी मिलने की नौबत नहीं आएगी क्यों ब्रदर हमेशे रात को ब्रीफ केस लेकर बाहर जाते हो आज दिन को ही निकल पड़े बेटी काले धंदे करने वालों के लिए दिन क्या और रात क्या सियासत वालों के हाथ में सूटकेस और इनके हाथ में ब्रीफ केस दोनों को माल से मतलब है इधर है कि अब छोड़िये ऐसा करना पाप है ऐसा मत कीजिए ये क्या कर दिया ये धूपे जो पुजा करें ले जा रही हूं और अब उससे सिग्रत चला रहे है तेरी ये हिम्मत अपने पती से जबान लड़ा अरे वाँ प्यारी सिस्टर मैंने जोरों से धक्का देया उस बेचारी को का जेश्वरे अफसोस दूप और अंगा नीचे गिर गया ना कोई बात नहीं जाने दो अब अपने हाथों से अंगारों को इसमें डाल कर अपनी दुर्गा मय्या की पूजा करना तेरी हो रही है न तुम माता की भक्तन हो अगर तुमारा हाथ लगा तो यंगा मा बेचे उसे मत चुना अंगार है मा मैं जानती हो मा इन्हें मैं उठा के डाती हूँ राधा यह क्या है जी भूप क्या अंगार है या कोई फूल है आपकी बेटी उन्हें यूहीं उठा के रख रही है तेरी बेटी कितनी चाला के देख लिया अंगारे को हाथ से उठा के डाल रही है तुम चुप्रा हो बेटी ऐसा लग रहा है कि जूनियर माता सामने आई हो हम लोग और भी यहां रहें तो भक्ति में मगन होकर नाचने लगेंगे चलिए बादाम पिस्ता डाल की दूद उबाल की लाने को कहा था दूद कहा है बादाम भी है पिस्ता भी है लेकिन दूद नहीं है दूद क्यूं नहीं है चोटी मिम साफ सारा दूद अभिशेक के लिए ले गई बेडी देख लिया तुमने हम पीने के लिए दूद खरीते हैं वो उसे देवी मा के ऊपर पानी की दरबा आ रही है इसे यूँ ही छोड़ दिया तो इस घर में एक दिन दूद तो क्या पानी भी नहीं मिलेगा रुक जाओ दूद कहां ले जारी हो देवी मा के अभिशेक के लिए ओजो दूद इनके पीने के लिए रखा है उसे देवी मा को नहलाने के लिए ले जा रही है क्यों तुम्हारी देवी मा बिना दूद के नहीं नहाएगी रामलाल जी मित्थी का तेल लेकर आना लीजिये मिम साब आज की दिन तुम अपनी मा का इस मित्थी के तेल से अभिशेक करोगी एई ठेरो इस कलश को बेक अप करके इस तहें संभाल के कहा ले जा रही होँ? आज एक आदसी है देवी मा को प्रसाद चढ़ाने माण ले जा रही हुं, इसमें क्यों एक आदसी के दिन Мें है मया माण पीती है, बाकी की दिनों में वह माण नहीं पीते या हरा नहीं होता है एक पत्थर को बिंदी लगा कर फूल लगा कर कपड़ी पहना कर मईया कहती हो क्या ये पागलपन नहीं है ये सब तो फिर भी ठीक है मगर रोज तीन वक्त खाना भी खिलाती हो ये बताओ तुम्हारी माता को चैनिज खाना पसंद है या कॉंटिनेंटल तो ये काम कर इसे ले जाकर कच्रे में फेक दे फिर फ्राइड राइज या नूडल जैसे चैनिज आइटम बना कर माता को खिला मज़े लेकर खाएगी हो ये पाप है जी इस तरह क्या घूरी है आण रउटम आण बाना पाण बानी... पानी... पानी... पानी पानी निची.. मानी पानी तयश्य फफ्प्प। एछ... माँ, सुपान निभी माता माँ, इसके सारे पाप दो दे अपने आविशाब दो दे दड़ब दड़ब के माँ, चरणों में तेरे आई बिलख बिलख के माँ, देजी हूँ, तुझे दुआई दुख हरने वाली तुही जोलियां भरने वाली है मेरा भरा तेरे सिवा पॉनिया हां तुह बोल कुझे छोड़के मैं जाओं तो हां तेरे शक्ती में भरोसा मुझे है दया की आशा मुझे कर दे, दया तु कर दे, शमा तु इसके भूलों को कर दे देख पसारे हात है मा तेरी मुझे पे करम की आस है मा देख पसारे हात है मा तेरी मुझ पे कर्म की आत्रमा तू सक तोशी वहे शुबरी दुपड़े सुने लिदया कर्मा है हम सब तुने पूचने वाले इस अपला में दया कर्मा बाबाई भुबने शुबरी बागाली दुदया कर्मा आपी भूले के तू इन देखने शक्ति मुझी तु दया कर्मा शेरा बाली दुर्खे ले आपी तु दया कर्मा कालहती वैश्ण ले आपी तु दया कर्मा और एक सो आज विबार भवाने नाम जबू मैं दया कर्मा तुछ पन लू यारू मनाउने माँ अब कुवाई दया कर्मा इन आखो में तर्शन की जई जनमों की प्यासर्मा देख पसारे हातर्मा तेरी दुछ पे कर्म की आसर्मा मद्दल देवी बहावरा ही तुष्ट में आशे दया कर्मा अब्रता रशिणी धर्म प्रता रशिणी रश्चा मिलादे दया कर्मा जिनति दिरख ले लाँच तो देवे जानी वेवार दिक्षा दया करवा हैं सुरक शो हुनिये मैं स्वज्ञ कर ले कशन द हुच हम जड़क का माक्षी दया करते, देख पसारे हाथ है मा, तेरी मुझ पे करम की आसर है मा जोद को कर ली आखो आते, रोग मेटा दे कया करमा, ओ भाहिशा सर्मारने वाली इस पचमा दे कया करमा ऐसे राभूर राजेश्वरी इस छोटी सी भूल से तू, इसकी घरिक नादानी एमा अब तु बुला दे गया करमा तुझ पूने चर्टन के एक चड़ाओंगे, पास देख चर्ड़ों में तेरे जलाओंगे पर तू आखे ना भोली तु नाचते गाते मैं मर जाओंगे तुझ को जगा के छोड़ोंगे अंबे या फिर मैं सोचाओंगी तड़क तड़क केमा चर्णों में तेरे आई बिलक बिलक केमा देतिनु कुझे दुआई तुनी जोलियां भरने वाली तुनी जोलियां भरने वाली ममा इसके सारे पाप जोड़े अपने आभी शाप दोड़े दड़क दड़क केमा चर्णों में तेरे आई बिलक बिलक केमा देतिनु कुझे दुआई दुझ हरने वाली तुनी जोलियां भरने वाली है मेरा भरा तेरी सिवा पन यहां, तु बोल तुझे छोड़के मैं जाओ कहां, तेरी शक्ति में भरा समुझे है जया गिया, समुझे करने जया को कर दे, छमा तु इसकी भूयों को कर दे माता, इतना कहकर भी तुझे दया नहीं आई, तेरी मोतियों को लेने का मन नहीं है, तेरा गुस्ता अभी थमा नहीं, हे जगदंबी माता, तुझे जाने का मन नहीं है, तो मेरे बदर में आके रह ले, उनके बदर के सारी मोतिया मुझे दे दे, मेरे बदर में वासकर, तुझे सोगद है, सोगद है, सोगद है मुम शकति, मुम शकति, मुम शकति.. प्रमलाल? क्या है मेम साथ, आपने बुलाया? मैं बाहर जा रही हूँ, ब्रदर आये तो बोल देना. मेम साथ, पैसे सुरी मेम साथ को माता आई है, आप उन्हें अकेले छोड़कर जा रही है? उसे अकेली ना छोड़कर, उसके साथ मिलके गुरूब रांस करने को कह रहा है? ए, ये चुवाचूत की बेमारी है, कहीं फैल गई तो मुझसे उसको मिली, उसके पास से फिर से मुझे लगी तो मुझसे नहीं होगा. मैं किसी होटल में रह लूँगी, हफ्ते भर बाद ही लोटूँगी, कह देना. आईसा, महीं सती, होगुः, भर आशकूए, भर आशकूए. उतो मा. मा, ये लो मा, वाष्न माता का देग चल? देख लिया, अमा, तुम्हें अकेली छोड़कर सभी लोग बाहर चले गए, उस पर तरस का रही थी न, तुम, देख लिया उसका नतिजा कोई बात नहीं, बेटी, दासना पिच्छो का काम है, उसे सेहना मेरा काम है शिक्र मत करो मा, मन में माता के नाम का बोज्ट होती हो, तन में माता को ही ठोती हो तेरा बोज उतारने के लिए चाम उंडी आएगी इन मोतियों को ले जाने के लिए मा शेरा वाली आएगी बुुुुुुुुु उख, बद्ध्ध्ध! Montal, Montato! Montal! माता 1 Million Dollar is our offer वाव 1 Million Dollar Mr. Nicholas हमारे मल्क में आद्मियों को किटनेप करना मुश्किल है एश्वनों को किटनप करना पहुत अथान है उन पंखुनियों को मैं अभी जा कि लाता हूं क्या हुआ मा कुछ नहीं आंखों में धूल गिरने वाला था ये क्या मा, हमारे तरह साधारन आखें हैं क्या तेरी? चान्दी की आखें हैं, वो भी हजारों आखें, उनमें धूल के से गिर सकता है? भाग ये में गिरना लिखा है, तो उसे कौन टाल सकता है? ठीक है, ठीक है, तो बातें बहुत ज्यादा ही करती है, थोड़ी देर खेलें, चार, एक, दू, तीन, चार, माता, ये तुने क्या क्या, तुझे डसने के बजाए सामता नीचे उतर गया, अरे दुर्गा, ये साम्प नहीं है, गौर से देख, सीड़ी है, आ, वहाँ तो साम्प था, तुने जादू टुना करके से बदल दिया, तु उस तरह घपला करेगी, तो मैं नहीं खेलूगी, जा, ठीके ठीके, बुस्सा मत कर, मैंने खेल-खेल में थोड़ा अपना खेल दिखा दिया, अब फिर से इसे साम्प बना देती हूँ, ठीके? अरे वाँ, मेरी अच्छी मा, मेरे लिए खुद हा रही है, तुमसे हार जाओंगी, और जिसे हरा ना है, उसे अवश्य हराओंगी, क्या बोल रही है, देख मा, पहेली बुझा कि मैंने सर मत खा, इस समय मुझे तेरा सर नहीं चाहिए, सुदिए, आपका सर, ए, क्या है, मेरा सिर चाहिए, मेरे तो सिर के उपर काम है, बीच में आके सिर सिर बोलके मेरा सिर खा रही है, ऐसा मत कहिए, मैंने सपना देखा कि देवी मा की तृशूल से आपका सर कट गया, क्या बक्ति है देवी मा का त्रिशूल क्या AK47 है जो सिर काट डालेगा तेरी उस मम्मी के पास जो भी है सब ढम्मी है एटमास्फेर के लिए मेंटेन कर रही है उस त्रिशूल से सिर तो दूर ना खून भी नहीं कर सकता जरा रुकिये आप कहां जा रहे हैं क्या कर रहे हैं क्या मैं जान सकती हूँ है दो सवाल हैं जो एक पत्नी को अपने पती से पूछने नहीं चाहिए वेर आर यू गोइंग वाठ आर यू डूइंग गोइंग कहीं भी हो स्टेइंग तेरे साथ ही है ना यह सोच के खुश हो जा यही एक अच्छी नारी का उत्तम लक्षन है ओके टाटा कि अ कि कि कर दो करें लोग पेड़ों से पेपर बनाते हैं बड़े बड़े जहास बनाते हैं अपने लोगों का भी जवाब नहीं पेड़ में आखे चिपका के पूछते हैं हैं हेलो मैं जानू क्या आखे उखारता हूं पेड़ क्या आखे नहीं छोड़ूंगा हेड़ो हाँ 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 अज़! अँ़ इए? पिंगा करो कि लिए पानी पिन वो के रहा है प्रीज वो करतों पानी वो के बानी वो कि रहा है खुछ पुछ एै Lawrence, मैं पानी वीन हो कि रहा है और बानी वो नही है वो उन है क्या बगते हो इस साफ पानी को देखे खून गेर हो तुम का बागल हो पानी करते हो यकीन में होता अब देखो हाहा हाहा हाह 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 कौन हो तुम कौन हो मैं कąż को चोड़ो तुम कौन हो ये में बताता हूं आखे निकालने गई चोट खा कर यहां आगे तुम्हारे पास इतनी मंदर शक्ति है तुम चाहते तो वह आखे कभी की निकाल सकते थे मैं उस राके में जा नहीं सकता मुझे इसा श्राब है लेकिन तुम जा सकते हो तुम्हें क्या बता माता की आखों को छूते ही बिजली के जटके की तरह एक शक्ति ने मुझे उठा के यहां फैंक दिया और तुम कहतो मैं जाओं चिंता मत करो एक दिन के लिए माता की आखों पर पट्टी बांधी जाएगी उस वक्त देवी के पास कोई दिवे शक्ति नहीं रहेगी तब पंकडिया निकाल सकते हो अच्छा वो कब होगा जब वो दिन आएगा तब मैं तुझसे कहूँगा लेकिन एक बात उन्हें निकालने के बाद तुम उसे मुझे दोगे वादा करो मगर पहले ही मैं किसी के साथ उनका एक करोण रुपे मैं सौदा कर चुका हूँ अब उन आँखों को उनका हवाले किया तो तुम्हें सिर्फ रुपे ही मिलेगे मुझे लाकर दोगे तो मंतर शक्ति भी मिल जाएगी तो ऐसे चाहिए या मंतर शक्ति ओके उन आखों को मैं तुम्हारे हवाले करूँगा आज के बाद हम दोनों पार्टनर्स अरि वाय आपके हाथ लाते ही सोना ही सोना बरस रहा है आपकी शक्ति के आगे वह उम शक्ति क्या कर सकती है कैसे भी हो आखों की पंखुड़े आपको लाकर देँगे है न ब्रदर तुमने क्या दिया आप किस की का चलेगी वैसे भी तुमने बिग 전 diss disagreed देख लिया ना आप मुझे घर में सोने नहीं दोगी आखो कि पंखुणियां लाने तक चुप नहीं बैठोगी तो मेरा काम आसानी से हो जाएगा ओके मैं चलता हूँ पार्टी मेरी और पेटी तुम्हारी तुम्हारी तो किस्मत ही खुल गई है माता माता दुर्गा माता मेरे साथ जो हुआ वो सुन तु लाट प्यार से पालती है ना दुर्गा को वो कोई इसी ओ इसी लड़की नहीं है महाँ 420 है मेरे भगीची के सारे आम चुरा के मेरे ही गाड़ी में बाजर ले गई और मेरे ही आँगों के सामने बोली लगा के बेश दिया माता बेश दिया अपनी लड़की के यही गुंदिया है पूरे गामवाले उससे भोली भाली मासूम समझते लेकिन वो तो एक नमर की बदमाश है तू तो सब कुछ देती है लेकिन तेरी बेटी सब कुछीन रही है क्या यही तेरा इंसाफ हो अगर तू सच्पूच धरम की रक्षक है तो उ आइसारी मर्जी Märin मा्29 आज کی कमाई ہजार रुपय रुको क्या है मा यह रुपय कैसे बजार में आम बेचे कौन से आम चोरी के तुम्हारी यह हिमत कि मेरे सामें चोरी कबूर करती हो हां मैंने क्यों चोरी की पता है उस श्यामाचरण ने तुम्हारे बगी चेके सारे आम के पेट ठेके पे लेकर पिछले तीन साल से एक रुपया भी ही दिया उसे सबक से खाने के लिए ही सारे आम तोड़के बेचती और पैसे ले आए तुमने भलाई के लिए किया है फिर भी ये काम गलत है उसकी सजा तो तुम्हें भूगतनी ही पड़ेगी सजा क्या है बोलो चोरी करने वाले इन हाथों को काटना है तो काटो आज पूर पूरा तुम्हें देखी बिना मैं कैसे रहूंगी बोलो तुम जानती हो कि मैं बड़ी जिद्धी हूं जो कह दिया तो कह दिया आज एक दिन मैं तुम्हें नहीं देखू यही ना ठीक है छोड़ो अरे यह तुम क्या करें यो मैं अगर तुम्हें नहीं देख सकती तुम्हें कुछ भी नहीं देखना चाहती लेकिन मा मेरा मुँ अभी तक खुला है आज पूरा दिन मैं तुछ से बाते करते ही रहूंगी अच्छा फस गई ना सावित्री माता का ये केर्टन बहुत बढ़िया है ना दो दिन से घर में चूला नहीं जला केर्टन से बच्चों का पेठ थोड़ी भरेगा सब किसब भूके पढ़ें जाकर दाल चावल का इंतजाम करो मा, मा, परमेश्वरी, मा, मेरे बच्चों की भूक मिटाने के लिए क्या करूँ, मुझे कोई रास्ता नहीं सूज रहा है, मा मा, रास्ता मिल गया, मा, तुमने रास्ता दिखा दिया, आज तेरा गुंग आके उससे घुजरा करता रहा, लेकिन आज, इस तुम्बक से मेरे बच्चों की भूक मिटाने वाला हूँ, मुझे माफ कर दो मा क्या हूँ रहा हूँ आप किया कर रहे हो पंडित गाओं को धर्मनिश्टा का पढ़ेने वाले तुम ऐसा काम कर सकते हो जोरी करके जूट की बोकूड आउ तेरे पास जितने भी पैसे हैं सब चोरी की ना ये सब मेरे पैसे हैं मैं घर से लाया हूं फिर जूट ए दुर्गा वे खरें चोरी ने की छोड़ दो ना तो जे तो अपने सिवा बाची सब बरे दिखते हैं अरेव चुप हो जाओ इनको चोरी करते में अपनी आंखों से देखा। यह कह रहा है कि इन्होंने चोरीनाई किये। इनको चोरी करते में तुमारे सुआ किसी और ने भी देखा है? जरूर देखा है। सुनो, यहां रहनेवाली देवी मा की नजर से बच कर कोई कुछ निstory सकता। चाहिए तो पूछ लो तो चिट डालके माता से पूछ लेते हैं आई अभी ठीक है तेविमा मुझसे भूल हो गए वेकिन मुझे चोर सावित मत करना सावित मत करना दुर्गा तुम ही चिट निकालो बेटी चोरी नहीं की देविमा ने खुद बोल दिया कि इन्होंने चोरी नहीं की क्यों इस भले आदमी पर इल्जाम लगा रही हो बेटी दिन बर दिन ये लड़की बिगरती जारिये से ठेक करना होगा चलो बैट चलो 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 यह तो बोलती है रही कि चलो चलो जूटी बना दिया ना बाद में देखते हूँ मुझी मत चुओ मैं तुछे नहीं बोलूगी नाराज हो मैं जानती हूँ एक छोर को निर्दूश थाबित किया है मैंने अगर मैंने सच पोल दिया होता तो वो पूरे परिवार के साथ आत्माध्य कर लेता इसलिए मैंने ऐसा किया अहां फिर तुने गल्टी की है ना इसकी सजा तुझे भूगत नहीं होगी कैसी सजा ऐसा पुछो जो मैंने गल्दी की तो मेरी आंखों पे पटी बांदी थी ना अब मैं तेरी आंखों पे पटी बांधूंगी नहीं, तेरी आंखों में पट्टी बांधना एक खेल था, मेरी आंखों में पट्टी बांधी तो अनर्थ हो जाएगा, ये सब बहानत छोड़ो, मैं पट्टी बांध करी रहूंगी अब मेरा इंतजार खत्म हुआ, उस देवी की आंखों में पट्टी बांधी गई है, फौरां जाओ, पंकडिया ले आओ अब मताओ फौरां जाओ अब मताओ अब मताओ अब मताओ आइजा थे अब मताओ आओ आओ Ne? Neydi bu şey? Neydi bu şey? Neydi bu şey? Neydi? वाह जिएफ! रजश्फ वरी? ऐय.. रजश्फ वरी? साब जी साब जी में सब हॉस्पिटल गई हुए हॉस्पिटल क्यों जब आप गाउं में नहीं थे रादा भी एक एक्सिन हो गया था और आखों में चोट आई आपरेशन करना पड़ा आजी पट्टी खोलने वाले हैं मैं आखों के पंखोरी चोड़ी करके लाया हूं और यहां पर मेरी बेटी के आखों का आपरेशन हो रहा है कहीं उन दोनों में कोई संबंद्ध नहीं है राधा राधा दीरे से आखे खोलो मम्मी डैडी आए हुए हैं देखो तो बेहन बेहन घवराने के कोई बात नहीं तुम बिलकुल ठीक हो गई हो क्या देख रही हो बेन तुम बेहोश पड़ी थी गनी मते में वहां आया मैं तुम अपने कोड़र पे लेके आया हूं मैं यहां का ड्राइवर हूं मेरे अपनी कोई बेहन नहीं है तुम चाहो तो मुझे भाई मान के मेरे साथ रह सकती हो रुकिये आप कहां जा रहे हैं इस बेवक्त आप कहां जा रहे हैं अरे वहां कल तक साइलेंट पार्टी बनके रहने वाली आज साउंड पार्टी बन गई है मैरे सामुण उठा के बात मत करना, I am a free bird मैं कहीं भी जाओ मेरी मरजी, मेरा निजी मामला है, पुछना थो कौन है मैं कौन हूँ M opini भी आज तक नहीं पदा था कि क्या करते हैं, कहां जाते हैं, इन बातों से मैं अंजान थी लेकिन इस घर में जो हो रहा है उनको देखने से आपकी कर्तुतों पर उज़े शक हो रहा है शक हो रहा है ना अब और कुछ मत पूछना सुनोगी तो टेंशन हो जाओगी अब क्या कोई टेंशन नहीं आपने मेरे पीट पीछे कोई गोर अपराद किया है इसी वज़े से हमारे बेती की आखे चांदी की आखों की तिरह बदल गई है जरूर कोई देव प्रकॉब है कि मैं एक नास दीखूं तिरी फालतु बादों में नहीं आने वाला और सुन मैं एक बिजनेस के लिए बाहर जा रहा हूं एकार में मेरा टाइम में मत करना अब कर दो हुआ है कर दो है राधा, कल तो तेरी आँखे चांदे की पंखुरी जैसे थी, अब तो अब तो ये साम की आँखे जैसे हैं कल मेरी आँखे देवी मा के आखे थी, और आज ना देवी की आखे हैं, पता है, मेरी दो हजार आखे है मेरी आखे जैसी बद़ने चाहिए बदल गई है, जहां पहुंचनी चाहिए पहुझ गई है, ये जाने बिना तेरा पती भातक रहा है खायब मैंने वो पंकुडिया इसमें रखी दी वो पंकुडियां कहां है या मैं जान गया हो तुम यही ठेरो मौने लेकर आता हूँ क्या धून रहे हो मैं यहां केसे आ गई सोच रहे हो तुम जहां धीरे से पहुंच जो के वहां मैं पल भर में पहुंचती हूँ जब तुम जमीन पर चलते हो तम मैं आसमान पर चलती हूँ ठीक है ठीक है जो तुम ढून रहे हो वो उस कमरे में है जाओ जाओ तू कैसे जनती है तेरी जनम कुंडली ही मेरे पास है जाओ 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 देखो हाँ अब इससे ठीकाने लगाने का समय आ गया हाँ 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 पंखडियां इस बकसे में रख्ये कहां जा रहे हो देवी मा के पास जा रही हूं भक्तों को इश्वर के पास जाने की जरुवत नहीं इश्वर ही भक्तों के पास आ जाएगा उन पापियों को ढूनना है पापियों को दुर्गदिवी ढून लेगी उन लोगों को मारना हैMaybe उनको मारना शे रावालि का काम है उस मांत्र को मिटाना है वो काम जगदबा कर लेगी आंखों के पंकुडिया लानी है वो चामटी संभाल लेगी बहुत मीठी बातें कर रहे हो कौं हो मैं कौन हूँ इसक पारी बातों का जवाब इसने दिया, लेकिन खुद को अन्हें ये नहीं बताया। क्या बात है ब्रदर, तुम तो ऐसे सिगरेट पी रहे हो, जैसे खुद को आग में चलाना चाहते हो। उस मैजिक पार्टी भैरव ने आखों के बारे में कुछ बोलके मुझे कन्फ्यूज कर दिया। क्या कहा उसने। दुर्गा मा की आखों की पंखुणिया जो मैंने चुराई थी वो गयब हो गई थी। वो इस वक्त राधा के पास है। ऐसा उसने कहा। इसके लिए कन्फ्यूज क्यों हो रहे हो। उसे पकड़कर पिटाई करो सच क्या है अपने आप बहार आ जाएगा। अब देखो। अरियो राधा। राधा। ए राधा। बता देवी मा की आखे कहां है। चलाई क्यों हूं। क्या हूं। दुर्गा मा की आखों की पंकुड़ी को इस दिवार में तेके तुम दोनों घबरा गए क्या। मेरा नाम आखों वाली देवी है। मेरे पुरे बदन में आखे हैं। पुरे देश में आखे हैं। इस मिट्टी में आखे हैं, नीम के पेड में आखे हैं, मेरी हजार आखे हैं कर्नमाई आखे पेम दाई आखे खोद भरी आखे ज्वाला भरी आखे न्याएद आखे शक्टी दाई आखे दुष्ट हरी आखे कश्ट हरी आखे बल दाई आखे सिकद आखे माता आपना येवीदा ना से वाद पर्ण महीए आखे प्रेम दाये आखे खोध भरी आखे जॉल भरी आखे न्याए डायी आ खे शक्ति दाये आखे दुष्ट हनी आखे पश्ट हनी आखे बल जाई आखे सुखदायी आखे माता हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है रात में प्रभाद में घर्म में घर्जाद में तू है चुचा रोरभा म।फड द slips पुष्ट को, दुष्ट को, दुष्मन को, पापियों को बिताओंगी मैं दिखती हो, भूली मैं, अप्मारों में घर जाओंगी मैं दुष्ट को, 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 दुष् आँखे चपनी दाईए आँखे तुष्ट हरनी आँखे पश्ट हरनी आँखे बल दाईए आँखे सिसराईए आँखे कि दीवार में आँखे क्या कह रही हो कोई सपना तो नहीं देखा नहीं तुने अपने आँखों से देखा है इतनी बड़ी दिवार में वो शक्तिशाली आखे अब में सोचती हो तो दिल कापने लगता है मेरी बेटी के पास दीवे शक्ति है तब मैंने नहीं माना लेकिन अब अब उसकी आँखों को देखके हिल गये हैं उसकी आँखे बिजली बनके कब सर पर गिरेंगी ये कोई नहीं जानता अगर हम सब को चैन से रहना है तो चल भी कुछ से कुछ करना पड़ेगा मेरी शक्ति से मकाबला करने वाली उस बच्ची को फारण खत्म करना होगा बाकी मैं संभाल लूगा बाकी का मतलब उसे दफनाने का खर्चा पार्टनर तुमने कहा कि बच्ची में क्यों अनोगी शक्ति है तो फिर उसे कैसे मार सकते हैं उसे मार दिया तो वो शक्ति मिट जाएगी अगर ये बात है तो कल ही उसे छिखाने लगा दूगी कि अज़ा पागल होगा जो अपने गाल पर मारा जा रहा हूं मैं हूं जो गाल पर मार रहा हूं कोई और होता तो इन पर फिदा होकर इनके आगे पीछे घूमकर नहीं जाने कहां कहां क्या क्या मारता इस चंद्रमुखी पिछे से पारू दिखती हो महले के सारे लेड़के देवदास बनके तुम्हारे आगे पीछे नाचेंगे डोलारे डोलारे मन देवदास की कहां नी सुना रहा था वैसे तू सही कह रहा है दुनिया में इतनी सारी कंट्री से पर कोई इश्वर के सामें ना सिर्फ इतना नहीं पूज सकते हैं दार्उपी हैं थीक है सिस्टर यह गट यह गाई अख चोडाल को मानने के लिए कहा थ रहा है इस चोडाल वाले छुटकी को उसकी सगी मा के हाँ तो मर्वा दिया तो वो कैसे राजेश्वरी आप इस तरह यकीन नहीं हो रह ना वैश्णु देवी के नाम पर मैं व्रत रख रही हूं हाँ ये चामुन देश्वरी माता के मंदिर का प्रसाद है इसे ले जाकर अपने हाथों राधा बेटी को खिला दो हाँ दीजी ये लो बेटी चामुन देश्वरी माता का प्रसाद ओ चामुन देश्वरी माता का प्रसाद क्या देख रही हो ले लो बेटी जल्द बाजे मत करो अउफ्फो ये क्या बेटी माता की प्रसाद बी नेम की पत्थी मात्ती से और भी पवित्र हो जाता है। ये क्या, तुम नहीं जानती? वो तो ठीक है लेकिन ज्यादा डाल दी कड़वाहट होगी ना ये पत्ती कड़वी है लेकिन अब ये कड़वाहट निकार देगी अरे ये क्या बेटी हरी पत्ती तो नीली हो गई इसकी कड़वाहट मिट गई है अभी दे दो पी लेती हूँ उसे मरने के लिए जहर देकर आप दोनों इत्मिनान से बैठे हुए है मुझे टंशन हो रहा है अच्छा मरने के आवाज नहीं आ रही है मरने के बाद आवाज किसा आएगी मरने के बाद आवाज तो नहीं आएगी पर उसके मां की रोने की आवाज आएगी वो नहीं आ रही है न वो आ रही है लाश बच्ची सुना है जहर पीने से नीले हो जाते हैं ये तो पीले होकर आ रही है चामुन देश्वरी माता का प्रसाद बड़ा स्वादिश था जहर देने के बाद भी मैं जिन्दा कैसे यही सोच रहे हो ना कि उस जहर को नीम के पतों ने खतम कर दिया तुम लोगों को देली मा खत्म करेगी जहर कहा कर भी बच्ची नहीं मरी जहर की बात चोड़ी है एटम बाम निगल कर भी तकार मार सकती है वह वो बच्ची नहीं है छोटी चुडएल है पाटनर उसे लॉजिक से नहीं मार सकते तुम्हारे मैजिक से ही मारना होगा फिकर मत करो शत्रुसानार यक करके उसे मिठा के रग दूँगा साहब दी उसे के लिए क्या देना पड़ेगा दर बली देनी होगी तू जाएगा साहब देनी होगी जाएगा कारी कपालिगी दुद्ध क्षमा स्रिवादात्री स्वावास्वतानमो तेरे जय तुम देवी चामु दे जय बूदाति हारे में जय सर्वत देवी पाना जाएगा तेरे मन में तूफान इसलिए मेरे पाव में दूद की नदी माता का अभिशे करने के लिए दूद लेके आई वो मैंने तेरे कदमों में डाल दिया कोई बात नहीं कोई बात नहीं दूद जहां बहना चाहिए वहीं बहाया है क्या कह रही है अरे परिशान नहों मैंने कुछ का बबा कहते हैं बच्चे भगवान का रोब होते हैं तुम्ही जो पसंद है नीमबु चावल दही चावल जैसे सभी स्वादिश्ट मिष्ठान है मन करी तो खालो यह सब मैंने तो नहीं मांगा ना क्या मांगने से देना चाहिए सब को खिलाने वाले हो मैं मुझे अन्नपूर्णी कहकर भी बुलाते हैं तुम जानती हो ना इतनी सी छुटकी है लेकिन बाते सब बड़ी बड़ी मुझे कुछ समझ में ने आ रहा है मुझे यह सब नहीं चाहिए ले जाओ यह अच्छा है बाबा अच्छा है इसलिए खाने को कह रही हूँ कहो तो मैं तेस्ट करके खिलाओंगी तेस्ट करेगी यह क्या हो रहा है वहां जो कुछ भी हुआ वो सब तू जानती है तो तू है कौन मैं कौन हूँ का बचक्छ पुरिक करे बाओंगी तेस्ट की यह मुआ ब्रशोक पूशे से अजने? हुआ हुआ है हुआ हुआ है कहीं पालवती हुँ तो कहीं पेलवती हुँ मैं कांची पामाक्षी हुँ मैं कांची कामाक्षी हुँ मैं ये सच है फूटे कहली मोते जड़े अस तुझो मैं मैं अन्यपूर ही ये मेरे हाथ से तुखा जूला आज बाहुका आजो तुझको मैं जुला सीता जावेत्री की हासर की गुम्मैं कहीं पालवती हुँ तो कहीं पेलवती हुँ मैं कांची कामाक्षी हुँ मैं कुछ सालो तुझ mai कुछ जड़ मैं जूड़ें पूझको प्रशन गुछ सबसогुछ लिए में कांची कामा हाथ ये जोला रह तूदो दे ओक्षक्ति के शंख से पीती, तुझ को भी लाती थी मैं कहनियों में चून तरिके जूला भी मैं बनाती, तुझ को जूलाती थी मैं ले गई शिवनगरी, कुमकुम तुझ को दिलवाने, सरस्वती से तेरे आल में कच्रा सजवाने काली के हाथों से आठ तेरा फिर मंपाई मैं कांचि पूर की साड़ी तुझ को ठा दिया बाबा धाब की जूडी तुझ को ठा दिया सीता सावेत्री की हा सखी हूँ मैं, हा सखी हूँ मैं कहीं पार्वती हूँ तो कहीं केलकी हूँ मैं, कांची का माक्षी हूँ मैं माता, माता, तू है? स्वयम दुर्गा देवी, बच्ची की रूप में आई है, सोचकर आश्चरे हो रहा है असुर सहार मासुम बच्ची द्वारा होने की नियती है उसे कौन बदल सकता है? यह क्या मा, मैं खुश थी कि तू मेरे लिए आई है लेकिन तू उन पापियों को मारनी के लिए ही आई है क्या क्या जाए, प्यार और बदले की भावना दोनों एक ही दिल में बसे है अच्छी लोग और बुरे लोग एक ही छट की नीची रहते है मा, तू क्या बोल रही है? तू भोली भाली मासुम है, इस शडियंत्र की बातें तू नहीं समझेगी लेकिन इतना वादा करती हूँ, पल भर के लिए भी मैं तुझी छोड़के नहीं जाओंगी सदैव तेरी परच्छाई बनकर तेरे साथ ही रहूंगी रामलाल, रामलाल आया मेम साथ, क्या है मेम साथ? पुझा की सामान इस सब बिखरी क्यों है? भगवान की फोटो कहा है? वो बड़ी मालकी ने कच्रे फेक दी क्या? भगवान की फोटो? कच्रे में? कच्रे में न फेक कर, मंदी बनाकर घंती बजाओं मॉडरन आठ की पेंटी की जगा दुरगा की मूर्ती थी, इसलिए फेक दी इस घर में मेरी एक ही खुशी थी, पुझा पाट करना आपने ऐसा क्यों किया? माता की मूर्ती की बिन में पुझा केसे करू? इश्वर तो कणकण में है, मिट्टी में है, पेड़ पौदों में ऐसा कहते है ना? बाहर गार्डन में जाओ, मिट्टी में देवी महे समझ कर प्रणाम करो, नहीं तो पेड़ को बिन्दी लगा कर पूझा करो. अरे, देखती क्या है? जाब लाँ! मा, माता, मंदर में बसने वाली तू ही, नीम में भी रहती है, सुना है, आज मैं जानकर यह सच है, अपनी आखे खोलकर तूने मेरी आखे खोल दी, आज से मैं तेरी पुझा यहीं करूँगी. कि अज से खोल दूने में भी तूने में पुझा करूँगी तूने में तूने में च्पने करूँगी कि अज वग्हीं करूशवीर गवें है, सुना है, सबस्सक्तर पक्तवण करूढ़ीम आखे खोलुभी है लगता है भक्ति सिर के उपर चड़के तू पागल हो गई है जो दुनिया भर के पेड़ पोधों की पुजा कर रही है ये पेड़ नहीं है जी देवी मा है जैसे कि माता स्वयम सामने आई हो अभी इस पेड़नी अपनी आँके खोली थी क्या कहा एए तुसे किसी पागल खाने में भरती करना पड़ेगा दुनिया में आदमी लोग आखों के बिना अंदे बनके घूमते तू पेड़ की आखों की बात करती है क्यों ऐसी बातें करते हैं दीवी मा की आँके इस पेड़ में है मैंने खुद देखा थोड़ा रुखि क्यों सगायए वह आखें इस पेड़ में आगे ही मा पगली ने कंफियूज कटिया यह यह पेड़ काटा अगरे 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 देवी यह क्या बदन पे घाव कुछ नादान लोग मुझे काटने की खोशिश कर रहे हैं देवी मा तू नीम के पत्तों को देवी मा समझती है लेकिन कुछ लोग दूरका देवी को ही सिर्फ पेड समझते है उन पापियों को यूही छोड़ना नहीं चाहिए हां उसका पुराना हिसाब ही पुरा नहीं यह सब कहा जोड़ूं ए इतनी देर में दस पेड कार सकते थे और तुमने अभी तेक एक डाल भी नहीं काटी डाल तो छोड़ी छाल भी नहीं काटी जा रही है यह पेड रहे हैं पहाड बादा नहीं चल रहा है चेह चेह बग बग चलो घर चलते हैं तुम्हारे घाव में मरहम लगा देती हूं मरहम मेरे लिए पगली कहें की अब देखो कैसा चमतकार है दवा लगाई बिना ही तुम्हारे सारे घावगाईब हो गए दवा मैं हूँ, मुक्ती भी मैं हूँ जीवन देने वाली भी मैं, उसे उठाने वाली भी मैं ही हूँ तेरा यग्यपूरी तरह संपन्ध हुआ, शत्रु सन्हा यग्यपूरा हुआ, मांत्रिक तलवार भी मिल गई, उस तलवार से उस बच्ची को आसानी समार सकते हो, ठीक है लेकिन मांत्रिक तलवार का है हाहा, हम् आपन्धुमा का लिए भक शिल्देगर काली आइमनदिष्वाद्रिमयना, खाठ्यायने वाइर्भी निखिषी साविक्तिया वयमता आशुभाहरी साइकोफिन्सितोफोबिया राधाबिट्या.डॉत कॉम क्या मतलब? ज्यान कर रहे हैं ये वात मैंने ज्यापने इस भाशा में कम्प्यूट्रेज करके बोला अरे चाहूं यह अपने आगे खोले उससे पहले ही मांतिर दर्वार का एक वार छुटके चुड़ेल प्लोज काली है मबती शिवासी के लाम आत्या यह देली जाती हुआ यह क्या है एक सिर काता तो पान सिर वाला साम फन बना के नाच रहा है प्रेदे यह कैसी माया है रुकूर नाग शक्ति ना अपना चमतकार दिखाया है अब इस तलवार का चमतकार मैं दिखाता हूं कि अधर करा ना उधर की रही मैं इस वालत में अगर बाहर जाओंगी तो महले के लोंडे मेरे पीछे पर जाएंगे ए मुशी मुव बंद कर तो तो फिर भी ठीक है साले सेक्सी बन गया है जरा मेरी तरफ देख इस कमीच से तेरे पसीने की बद्बु आ रही है अब कोई दूसरा उपाय नहीं है भैरो को बुलाने ही पड़ेगा भैरो उस भैरो की वज़े से सर बच गया क्या रहेंगे तो और पता नहीं क्या क्या होने वाला है चलिए निकलते हैं जो मंत्य शक्ति से नहीं कर सका उसे बुद्धी शक्ति से करना होगा जो लड़की घर आ गई है उसे सम्शान घाट भेजूगा यहां बड़े बड़े भाशन जारते हो वहां जाके जाड़ू मारना पड़ता है अरे भैर भी एच्छी अरे भैरो क्या करने जा रहे हो साब साब बताओ इस रूप में जाओंगा तो काम नहीं होगा यह तो सब को पता है ना मुझे रूप बदल के जाना होगा गड़ अच्छा एडिया है तो किस रूप में जाओगे जिस रूप में जाने से बच्ची का मन जीत सकते हैं उस रूप में जाओंगा ये क्या गंजे सर पर बाल हुगाए हैं अरे बापरे ये रंगे रूप देखके मेरे मन में भी कुछ-कुछ हो रहा है बहुत कुप इस रूप में जाओगे तो वो छुटकी जरूर धोका खा जाएगी मैं भी धोका खा गया चुटकी अभी घर में अकेली होगी यही सही समय है जल्दी जाओ कि मैं विजय होकर आता हूँ कि अरे तो कहा चली मुझे ढूनके जाने की जरूरत नहीं मैं खुद तेरे पास आ गई हूँ अब क्या करने वाली हो शीख रही तुझे मुक्ती मिल जाए एक यह क्या पार्टनर पून कंदे के लिए घर गया गया तूफान बनके उसे मिताने के लिए उसे देखते ही हाथ जोड़ के प्रदेक्ष्णा करके आ गया यह उसके सामने अपनी मंत्र शक्ती भूल गये नाजाने क्यूं दुरुगा का रूप धारण करते ही उसे मानने का मन नहीं किया, हाठ जोनने का मन किया देवी मा, देवी मा, कौन है आप, किसे मिलना है, अपनी महया से मिलने आई हूं सुबह से नहीं मिली न, बहुत बेचे निसी लग रही है, इसलिए उससे मिलने आई हूँ मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कौन देवी मा, अरे वो चुछ ए राजेश्वरी, राजेश्वरी, मैं तुझे वहां अंदर कुछ मेरे घर में आगर मुझ भी यहां दुखा रही है तो मैं तेरी खोपड़ी लुड़ा दुबा देखे बार बार गलपी मत कीजिए इन्हें जो पंखुडी चाहिए वो आप इन्हें दे दीजिए मैं तेरी आखों की पंखुड़ी निकाल कर दे सकता हूँ पर देवी की पंखुड़ी नहीं दे सकता मेरे आद में पिस्टोल है बीचे मता नहीं तो तू भी नहीं बच्चे कीजिए लग अखिर तुम कब तक जानवरो के तरह पेश आओगे अगर तुम अभी नहीं बदले तो कभी नहीं बदलोगे ये क्या सिस्टर अचानत बस करो अब तक तक तुमने काफी भूल कर ली इस लड़की से मैं बात करती हूँ मेरे साथ आओ देखो बहन, मेरे भाईया ने पैसो की लालच में आकर अंखोडिया चुरा ली, उसे माफ कर देना आज रात बगीचे की नीम की पेड़ के पास आजाना, मैं आखें ले आओंगे मैं आप पर भरुसा कर सकती हूँ, जरूर कर सकती हूँ ए मंगो, ए मंगो राम क्या है बिटिया इस वक्त क्यों लेते हुए हो मैं ठैरा चंडाल, कोई मर गया तो ही मुझे काम मिलेगा और क्या करूं आज रात तुझे काम मिलने वाला है क्या कह रही हो बिटिया तू जाके गड़ा खोद, मैं लाश को वहाँ पर भेज दूँगी ऐसे क्या देख रही हो मैं कभी बादा नहीं तोड़ दी अहाँ था न आँखों को लेकर आउंगी, आँखों के साथ ही आई हो जरा रुको अहाँ यह क्या है मैंने जिनाखों का जिक्र किया था वो देवी मा के आखे नहीं, इसकी आखे मेरी भाई को पंखुडिया चुराते हुए सिर्फ तुम ही ने देखा है अटने इरोगे झाल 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 उसके पास God Power है या इविल पावोर जो भी हो मेरी बहन को उसने मिठा दिया क्या कर दो समझ में नहीं रहा है अब उसी जबान को पंचर कर दिया यह क्या उलिया बना रखा है मैं बाटा का सामने अप्रूर बनके सरंगर हो गया हूँ मैंने जो भी पाप किये है अपनी गंदी जबान से किये हैं इसलिए मैंने इसे सजा दे दी लेकिन आपने जो पाप किये हैं उसके लिए आपको पूरे शिरीर में छेथ करने पड़ेंगे, मैं तो अपसुधर गया हूँ, आप पर छेथ करने के लिए माता खुद रिशू लेकर आएंगे, तभी आपसुधरेंगे, मैं चलता हूँ, ठाठा कल छुटकी चांडाल से कह रही थी, कि रात को लाश आने वाली है, और जैसा उसने कहा वैसा ही हुआ, मतलब बच्चे के रुप में कौन आया है? यह क्या चुटकी, महा विश्नु की तरह लेती हुई हो? वहाँ, महा विश्नु इसी तरह लेते हैं, वो देखो, गनेशी भी ऐसे ही लेती हुए है, इन सब को छोड़के तुम मुझसे ही क्यों पूछ रही हो? तुम, तुम कौन हो? मैं? कौन हो? तुम्हारी राधा? तुम राधा नहीं, देवी मा हो, तुम मासुम बच्ची नहीं, जगदंबा हो माँ, बहुत अच्छे, हवा का जोका बनकर आई तो नहीं पहचान होगी सोचा, लेकिन अपनी माता को तुमने आखर पहचान ही लिया? मा, तेरी कदम मेरी चोकट पर पढ़ने के लिए मैं साल भर रुवत रख सकती हूँ, तुमाह तो गई हो, देवी मानबन के इस तरह हत्यारा इंबन कर क्यों आई हो? मनुष्य मारता है तो वह हत्या है, वही माता मारती है तो वह सहार, किये गई पाप का दंड मा, की गई भूल पर दंड ना जरूरी है, अगर तु चाही तो ख्षमा नहीं कर सकती ख्षमा करूँ? आँखों को छीनने वाले को? ये बद्रकाली कभी किसी को ख्षमा नहीं करती, केवल दंड देती है, मृत्यो दंड तुनी बद्रा तु लिया ना, मेरी आंखों की सामने उनकी जान ले ली थी तुने, अभी तेरा कलेजर ठंडा नहीं हुआ पाप का साथ देने वाली का अंत कर दिया, मेरे आड़े आने वाला एक शत्रू अभी तक जीवत है, उसे भी दंड देने के बाद ही मेरा क्रोध थमेगा मा, जब तु साम बन के आई थी मैंने तुझे दूद पिलाया, जब तु पेर थी तब तुझे सजा के तेरी पूजा की, अब तु रूबरू सामने है, मैं तेरी पूजा करना चाहती हूँ, मगर तु बली मांग रही है, अपनी इस भक्तिन के लिए तुने माफ नहीं कर सक भक्तों के लिए पापी को शमा ही करना है, तो प्रपंच में देवी देवता किसली है, माता, मैं किसी भी तरह उन्हीं मना के, वो पंखड़िया तुझे लोटा दूगी, उले छोड़ दो मा, मैं यहाँ पर दया नहीं, वृत्यू बन कर आई हूँ, मा, तु चाहे तो उनक के विरुद्ध होगा, यह बदरकाली, तुझ में जरा भी दया नहीं, यह समय दया दिखाने का नहीं, सहार का है, क्रोज सभल कोना, वैश नभी माता, हट को छोलोना, दुर्ग देवी माता, माता, धूर के देखोना, मंडल देवी माता, प्रिश्विल रोकोना, काली देवी माता, कल इसके हाथ से भल और दूद को सिकारा, आज इसने दुश्मनी क्यों क्यों इसको है दुतकारा, अरे चामुंडी है, भैरी वी है, अंभी का है, पालती है, दिक्षा में जिंदर दो मेरे लिए, इसको रनवा के चूंदर दो मेरे लिए, कोज के भल कोना, वैश नदी माता, हच को छोलो ना, जर्गा देवी माता, भूर के देखोना, मंडल देवी माता, पीश लोकोना, काली देवी माता, हाफ थे क्यों है तु रूठी, क्यू तु है रूठी, पश्मत किस की हद हुती? अर 捐 हुती, तेरि यहाद है मजूती, यहाद सजूती, तेरि भग्तन क्यू है गोन मात बोन अत यह कती? मया गत तेरे नाम की ये साथ सुनवाए रही फिर्दे में तेरी जबी अब लबसाए रही मया इसकी बरत में कोई शक्ती है तो तिए इस शक्ती का वास्ता है शांत मा मया तेरी दयाप तेरी भक्ती पे देख माते हम सब को आस्ता है सांत मा अर शांत हो जा देवी शांत हो जा माते शांत हो जा अर देदु ये वचन देदे ये वचन सब दो हाद में रहने का तू देदे वचन तो भित भल को ना वैश नभी माता, हट को छोलो ना तुर्गा देदी माता, माता, भूर के देखो ना मंडल देदी माता, प्रीशल रोको नाक ताली देदी माता हमकों कुम हली चलाया, थूर्गी चलाया, दूधित उझको नहाया, तुझको नहाया दजिदा तुझको सजाया, तुझको सजाया, जीमन को नमिदा जीमन देने वाली तू है तू है माँ भूलोग पर लोग तेरी माँ आभारी इस पे दया गर्बे दुखिया है बेच्यारी मया तू जो सुहागन की मांग उजारेगी तू भी यह भूली है तू भी तो है मारी मया मंदल धागे के बिना अवरत का संसार में ना कोई है सम्मानमा मया विर्पी है मेरी इस अभागल को सिंदूर तू ली और विन्डिया देदानमा मा शात्मा गोधत ग्यादमा होजा शात्मा कि अर्देदे ये वचन, के ये वचन सता सुहाद रहने का दूद एजे वचन गोध के भर को ना वैश न भी माता, हट को छोडो ना तुर गदे भी माता भूर के देखो ना मनल दे भी माता, फिश न रोको ना सालि दे भी माता मैं इसके हाथ से भल और धुर्द कस्वी कारा आज इसके दिश्मन ही तुक्चू असको है तुकारा अर्टाबु भी है भैरे भी है अम्रिका है पागती है भिक्षा में सिंदुर गों मेरनिये इत्को रंगवा के चुदर गों मेरनिये कि पेरी मंत्र शक्ती पर भरोसा करके देवी मार की आँखों की पंखुड़े लाने को मान गया था अब क्या हुआ मातागी शक्ती ने मेरी बहन को मार डाला उसके बाद मेरी बारी होगी इसका कोई जवाब है तर बस मैं मही शासूर का अवतार हूँ वो देवी तुझे मिट माता मैं तेरी लिए नमक डालके छांच लाई हूँ नमक किसी चमककार के लिए ऐसा कुछ नहीं होगा ये नमकीन छाज नीम की कड़वाहट को मार नहीं सकता ठीक है ठीक है आने का कारण बताओ मैं मंदर जाना चाहती हूँ हाँ माता जिब घर पर ही हो तो मंदर क्यों जाना है मन्नत मांगी है वो मंदर जाकर ही पूरी करनी होगी इसलिए तो हो आओ मां मेरे मंदर जाकर वापस घर आने तक तो मेरे पति को नहीं मारेगी मां क्या देख रही है मुझे सुहागन बन कर ही उस मनत को पूरा करना होगा इसलिए मेरे लोटने तक मेरे पति को तो कुछ नहीं करेगी ऐसा मुझे वचन दो मां तुम वच्छन मांग रही हो या बच्छाग मेरे दिल में क्या ही यह तुझे मालूम है तो क्या तुम् Bäसिन नहीं दे सकती वच्छन देने में क्यों कंजूसी, चिलो देती हूँ, तो सुनो, तुम्हारे मंदर जाके वापस लोटने तक, मैं तुम्हारे पती को नहीं मारूँगी, मैं वच्छन देती हूँ, तुम हो आओ बस, मुझे इतना काफी है, मैं चलती हूँ माँ देवी दोका खा गई, जो मैं चाहूँगा वही होने वाला है, भैरो, तुम क्या कहरो, मेरी समझ में नहीं आ रहा है, मेरी बीवी के मंदर जाके घर लोटने तक, देवी मा मुझे नहीं मारेगी, ये मेरी बीवी के जरीए, माता से वचन लेने किले कहा था, मैंने भी वैसा ह नहीं किया, इसमें खुशी की क्या बात है, वो मंदर जाके घर लोटेगी, तभी तो तुझे मारेगी, अगर तेरी पत्नी लोटके नहीं आई तो, वो, वाव, वेरी गुड आइडिया, तेरी पत्नी को मैं मा डालूँगा, लेकिन तुझे मेरी एक मदद करनी होगी, तु वो क्या कोई आम बच्ची है, धीवबे शक्ती है उसमें, घवरा मत, तुझे उसको मारने की शक्ती मैं दे दूँगा, तेरे हातों को मैंने शैतानी ताकत देती है, फॉरां जाकर बच्ची के आँके चीन करना, जा जाओके अशजएब पर अच्ती है, भाऋण पर लो जाओके प्राज्डन! से खाँने का बेमेरे का लेसे की मज रखिए औरा है। यह खुछ। अब यह खुछ। कर दोड़ाए दोड़ार भेल殭ा दूआए थार आ कर दो लो halo भरफंग हो भरफंग करा ओम तुने मेरी आंखों को छीनना चाहा, फिर भी मैरे तुझी छोड़ दिया, अब मेरी भक्तिन के प्राण लेले पर तुले हुए हो, मैं तुझी कते ही नहीं छोड़ूगी हाहा जा प्राण इप लेले पर टुले प्राण फेस्टी के लेगा हाँ सुटी सुटी दिया, प्राण परण लेले आ还σे प्रियों नहीं है अहा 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 है ए इंयरे माँ हट जाओ इसे मार कर ही मेरा क्रोध शौन्थ होगा रुको मा मेरे मंदर जाकर घर लटने तक तुम मेरे पति को नहीं मारोगी ऐसा वचन दिया था मैं अभी तब गर नहीं गई, इसलिए तुम वचन बद हो मैं वचन बद हूँ, मैं अपने वचन का दुरूपयोग नहीं होने दूँगी तु जानती है, ये तेरे द्वारा वचन लेकर तेरे ही प्राण लेले पर तुला हुआ है और मैं इसे श्रमा कर दो, और भी ये जीवत नहीं रहेगा सदा माता माता की रहत लगाती थी, उस बेटी को तो यही आईश देना चाहती है क्या कोई भी माँ अपनी बेटी की माँ गजाड़ना चाहेगी, लेकिन तु यही चाहती है आजा, आकर अपनी मंज़पुरी कर, चला अरे वारे देवी मा, तो तो साता सुहागर बनी रहेगी, लेकिन मुझे अपनी चूड़या तो नहीं होगी, यही ना इसे भी तेरी खुशी है ना, तो फिर आ, अपनी बेटी की सुहाग को मिटा दे, आ महादूर के, मैं नहीं इंसान होकर भी इंसानियत से अंजान बना रहा, इंसानों के आखे ही नहीं, तुम्हारी आखों को भी चीनना चाहाँ, मुझे माफ कर दो मा अभी तक कि लोने चुपाब किया है, उसके लिए इनके हाथ चल गए, और सजा मत दो मा, माफ कर दो उस वचन के कारण नहीं, तेरी भक्ती के कारण में जुपती हूँ, मैंने इसे शमा किया मा, मेरी बेटी के पास तेरी आंखों की जो पंखुडिया है, वो तेरी अमानत है, तो उन्हें ले ले, मा कि और मार्लit इस न्हें, श्मेक कारण माई ये आखे पेम दाई ये आखे गोद भरी आखे ज्षाला भरी आखे न्याए दाई ये आखे शक्त दाई ये आखे दुस्च हरिए आखे कश्च हनी आखे बल्गाई आके सिक्दाई